श्री गनेशा या नमाहा नमशकार दोस्तों दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है चंद्रमा का हमारी दैनिक जीवन में विशेश महत्व होता है क्यूकि चंद्रमा सबसे गतिमान ग्रह है और हमारे रोज की जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करते ह जैसे चंद्रमा एक जैसा नहीं होता हमारा दिन भी एक जैसा नहीं होता तो आईए देखते हैं इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम लेकर आ रहे हैं दोस्तों इस दिन चंद्रमा आपको बहुत ही शुबफल देने वाले हैं जी हां इस दिन चंद्रमा आ आपके अंदर देखने वाला होगा इस दिन खास करके स्त्री और आपके ससुराल पक्ष से लाब होने की आपको बहुत ज्यादा संभावना रहेगी इस समय में आप कई मामलों में सफलता हासिल करोगे आपका लाइप पार्टनर आपको पूरी तरह से सहयोग करेगा इस समय मे आप अपनी जन्मभूमी से और विदेश से दोनों और से धन कमा सकते हो इस समय में आपकी आर्थिक सिदी काफी मजबूत रहेगी इस समय में आपको धन कमाने के नए नए जरिये भी मिल सकते है अगर आप बिजनेस करते है और वो बिजनेस पार्टनर शीप में है तो वहा आपकी बुद्धी तीवरगती से काम करेगी आप इस दिन कुछ नया सोचोगे अपने काम को आगे बढ़ाओगे और इस वजे से आपकी डेली की इंकम भी बढ़ेगी अगर परसनल लाइप की बात करते हैं तो इस समय में लाइप और बहतर बनने वाली हैं अपने पार्टर क साथ समय बिताना आपके लिए काफी अच्छा रहेगा मोज मस्ती भरा प्रसनताव आनन से भरा दिन रहेगा ग्रानक्षत्र आपको आज पूरा सहयोग करेंगे तो आपके प्रेम जीवन में आगे बढ़ने के लिए नए कदम आगे बढ़ाने के लिए पूरानी तकरार मिटा पूराने के लिए और नए रिष्टे बनाने के लिए हर तरह से ये समय आपके लिए अच्छा रहेगा घर परिवार में खुशनमा माहोल रहेगा मैरिड लाइक भी इस समय में बहतरीन रहेगी अपने परिवार को खुश करें और आपके अपनों को थोड़ा ज्यादा समय ये वक्त कही घूमने फिरने के लिए एंजॉय करने के लिए काफी अच्छा रहेगा यात्राय करने के लिए भी समय हर तरह से अनुगूल है अगर स्टूडन्स की बात करें तो स्टूडन्स इस समय में बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे आपके लिए समय बहतरीन गौन्सेंट्रेशन अच्छी रहेगी ये समय जम कर पढ़ाई करने का है अच्छे समय का पूरा लाब जरूर उठाए अपने टार्गेट सेट करे और उस और पूरी लगन से बढ़े काम्याबी मिलकर ही रहेगी अगर स्वास्ते की बात करते हैं तो इस समय में आपका स्वास करें सुबह टहलने जरूर जाए बीमारी आपसे दूर ही रहेगी इस दिन आपके लिए सफेद रंका इस्तिमाल करना अच्छा रहेगा और छे अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है दोस्तों यह राशी फल चंद्र राशी पर आधारित है लेकिन कभी-कभी हमार जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग् कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति की जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारों तरप एक अजीब सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें भारे नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते हैं दोस्तो काफी लोगों को इस तरे की आदत होती है कही से भी बाहर से आती है कही भी जूते चपल फेक देते है कही पर भी उतार देते है कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते चपल डायरेक्ली उतार देते है दोस्तो ध्यान रखे, जूते चप्पल हमेशा सापसूतरे रखे और उनको उनकी जगे पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए, उस स्थान पर रखे, अगर कोई व्यवस्ता उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है, वहाँ पर उने रखे, सापसूतरा रखे जूते चपलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे कि वो देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी तो दोस्तो इस बात का ध्यान जरूर रखे साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चट के उपर जीन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते है ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के छट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है क्योंकि ये चीजे हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीछे रखेगी इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरे से साप रखे पूरी तरे से साप सुत्रा रखे, क्लीन रखे साथ ही दोस्तों हम हमेशा देखते है घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है जी हाँ, सीडियों के नीचे कूडा, कच्रा, कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रखते हैं तो उस वेज़े से मालक्ष्मी हम पर प्रसंद नहीं होती, मालक्ष्मी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है, तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान रखे, हमारे घर की सीडिया होती है, उनकी नीचे की जगा, हमेशा साप सुत्री रखे, क्लीन रखे साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है, जिसका आपको काम नहीं है, जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला, इत्यादी, तो आप इन सामानों को बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है, आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है, तो घर में ऐसी चीजों का मोजुद होना शुब नहीं माना गया है, इससे धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है, इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा क संचार होता है, और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है, व्यक्ति के मन में चीड़ चीड़ा हट होती है, और छोटी छोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है, आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है, इस जीवन घर में मोजूद इन चीड़ों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है, इसलिए आपको घर में बिना काम की चीज़े कूडा कचिरा नहीं रखना है, दोस्तों एक और खास बात है, हमारे घर में मकडी का अगर जाला है, तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है, जी हाँ वो अशुब माना जाता है, घर में मकडी का जाला होना अशुब है, इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते हैं, क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है, और अगर आपके घर में मकडी का जाला है, तो इससे घर में नक सकारत्मक उर्जा का प्रभाव अधिक बनता है और वास्तु शास्त्र के अनुसार इससे सकारत्मक उर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है दोस्तो मुख्य द्वार भी हमेशा साब सुत्रा रखे मुख्य द्वार को हमेशा सजाया जाता है क्योंकि मुख्य द्वार से ही हम भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते हैं तो दोस्तों वो चीजे नहीं रखनी चाहिए जो भगवान के फोटो या भगवान की मुर्तिया जो घर के मंदिर में हैं बस वहां तक सिमीत है, अगर आपके घर के शोकेस में भी वो मुर्तिया रखी है, कुछ फोटो रखेते हैं, उन्हें भी साफ करते रहना चाहिए, जिन चीजों को हम मेंटेन नहीं कर पाते, साफ नहीं रख पाते, उन चीजों को घर से हटा देना ही आपके लिए अच्छा साथ ही दोस्तो कुछ तस्वीरे है, जैसे डूपते नाव की तस्वीर, या फिर जगडे की तस्वीर, या फिर कुछ ऐसी तस्वीरे होती है, जो देखते ही हमें समझ में आ जाता है, कि ये तस्वीर निगेटिविटी दर्शा रही है, इस तरह की तस्वीर भी आपको आप आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोठे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते हैं तरक्की ला सकते हैं धन ला सकते हैं मा लक्षमी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाए इस तरह के बदलाव आप आपक के घर में जरूर करें धन्यवाद